बाजरा भावांतर भरपाई योजना, क्या इस बार बाजरे की भावांतर भरपाई मिलेगी या होगी इस बार सरकारी खरीद? कितने रुपए प्रति क्विंटल मिलेगी भावांतर? क्या पड़ेगा सरकार बदलने या न बदलने का फर्क? पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे। क्या है इलेक्शनों का फर्क, इलेक्शनों के कारण क्या फर्क पड़ेगा आपकी भावांतर पर? तो मेरे प्यारे साथियों, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को भी लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो मेरे प्यारे किसान भाइयों के मेरे पास व्हाट्सएप पर मैसेज आ रहे थे और कमेंट बॉक्स में भी कमेंट आए थे कि भाई ये बता दे कि भावांतर मिलेगी या नहीं, बाजरा रोक के रखें या नहीं। तो मेरे प्यारे किसान भाइयों, अभी जो आपको पता है बाजरे की जो एमएसपी चल रही है, जो मार्केट जो एमएसपी हम कहते हैं, वो चल रही है भाई जो छब्बीस सौ पैंतीस रुपये। छब्बीस सौ पैंतीस रुपये जो पिछली बार थी उससे एक सौ पैंतीस रुपये फालतू है। पिछली बार जो एमएसपी थी वो पच्चीस सौ रुपये थी। और अभी फिलहाल जो बाजरे का रेट चल रहा है वो चल रहा है तेईस सौ ग्यारह, तेईस सौ पंद्रह, इक्कीस सौ से लेकर तेईस सौ के बीच में जो है बाजरे का भी रेट चल रहा है। जो अभी मंडी का रेट है, अभी जो है मैं सरकारी खरीद शुरू नहीं हुई है, उससे पहले का मैं आपको रेट बता रहा हूँ। तो मेरे प्यारे किसान भाइयों, जो रेट देख के लग रहा है कि भाई एमएसपी पे नहीं मिलेगा, खरीदा जाएगा बाजरा, जो बाजरे की खरीद होगी वो बिल्कुल भावांतर पर होगी। लेकिन लेकिन एक ये भी आपने देखा होगा कि जो हुड्डा साहब के बयान आते हैं, कांग्रेस पार्टी के जो बयान आते हैं कि भाई हम सारी खरीद जो है सरकारी करेंगे, जो कि बिल्कुल अच्छी बात है। उसके हिसाब से अगर कांग्रेस की सरकार बनती है तो मेरे को नहीं लगता कि आपको भावांतर मिलेगी, क्योंकि वो सारा बाजरा आपका खरीदा जाएगा सरकार के द्वारा। हाँ, अगर बीजेपी की सरकार आती है तो दोस्तों आपको बिल्कुल इस बार भी भावांतर मिलेगी। और ये जो आपका डाउट है कुछ दो तीन दिन में मैं क्लियर भी करा दूंगा पूरी तरह से। तब तक के लिए आप अपना बाजरा स्टॉक करके रखें, दो से तीन तारीख तक के अपना जो बाजरा है वो स्टॉक करके रखें भाई। जैसे ही कोई बड़ी खबर निकल कर सामने आती है कि भाई एमएसपी मिलेगी नहीं मिलेगी, एमएसपी पर खरीद होगी नहीं होगी, भावांतर मिलेगी या नहीं, तो भाई अभी इस बारे में कुछ भी कहना ठीक नहीं होगा। आप अपना बाजरा है इलेक्शन होने तक स्टॉक करके रख लें, क्योंकि इलेक्शन के बाद इसके पत्ते पूरी तरह से खुल पाएंगे। और जैसे ही सरकारी खरीद शुरू होती है मैं आपको भी पता भी करके बता दूं अभी भावांतर पर खरीद होगी या फिर एमएसपी पर खरीद होगी। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, WhatsApp group Telegram group join कर लें, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अपना बाजरा कुछ दिन के लिए स्टॉक करके रखें।